हाई दूस्तों असलाव वर्यूम कैसे आप लोग मेरा अभी लिए आज हमारा संडे क्यूएने है जिसमें आपके पुछेवे questions के आंसे में देनी questions करता हूँ अगर question चूट जाता है then I am really sorry for that लिए उसके लिए हम जादा कुछ कर नहीं सकते है questions लेंगे फटा-फट से कि उसके बिले बात बता दू पितले Sunday Q&A मैंने आपसे question पूचा था क्या Sunday Q&A को मैं Shorts के form में भी डालू बहुत लोगों को लगा कि मैं Shorts के form में ही डालने की बात करा हूँ तो ऐसा नहीं है Shorts के form में भी डालने की बात करा हूँ यानि कि Sunday Q&A अपना पूचन तो अभी समझ में आई गया होगा इस चैनल पर आपको disturbance नहीं होगा एक अलग चैनल बना रहा हूँ Shorts जो है यह जादा लोगों को reach करता है शायद मुझे ऐसा लगता है तो उन लोगों को भी benefit होगा बाकि आप लोग जो लंबा session enjoy करते है हमारे वीडियो का वो enjoy कर सकते वैसा का वैसा बस आप में से जितने लोग को ने subscribe नहीं किया था उस चैनल को वो कर ले description में और पहले comment म आपको link pinned मिल जाएगा तो लेते पहला question दोस्तो हमारे Sunday QN का question पुछा है Max Moki ने यह बोते है कि 15 Pro Max पे मैं अपग्रेड किया है regular 12 से मैं बहुत enjoy कर रहा हूँ इसको लेगिन smartphone इसे जादा क्या ही अच्छा दे सकता है और as a human हम इसे जादा क्या extend कर सकते है technology जो है अपने और display power processor battery camera यही सब हम को चाहिए होता है और हमको उस तरीकी के phone नहीं चाहिए होते जैसे Samsung का fold है flip series है यह worst outcome है in the name of innovation ऐसा मुझे लगता है Samsung का जो fold है flip है वो actual में use करने करे तो बहुत खराब है यह सही बोल रहे है आप innovation की मामले में मैं मैं समझता हूँ कि वो खराब नहीं है व camera के अंदर बहुत सारे compromises है IP rating में compromises है लेकिन वहाँ पे उसको better बनानी की वो लोग कोशिश कर और definitely मुझे लगता है कि अगर उसको better बना है और काफी अच्छे experience दे तो बहुत सारे लोगे वो काम भी आ सकता है बाकि technology के अभी बहुत सारी चीज़े बाकि है बहुत कुछ ह यह है कि pro variant में अगर आता है तो 2x, 3x, telephoto, camera जो है non pro में भी देना चीए 90Hz या 120Hz refresh rate देना चीए ऐसा लगता है कि apple जित पकड़ के बैठा high refresh rate नहीं देगा consumer को और रोता रहेंगे consumer और slow adoption है technology का कहीं ऐसा नहों जाए कि Nokia और Blackberry बिंच नहीं अगी apple बहुत दिमाग से खेलता लोगों नहीं देना जकी देना है और घपिलाल 16 बहुत थागता है और टेली फोडो लेंस वोगरा जो आप कोची है वो भी आने के चांसे काफी कम है कोशन पूचा है साइद मुबश्र ने ये बोलते है एपल विजिन प्रो की वीडियो कब ला रहे हुआ जब भी इंडिया में अवेलेबल होगा तब लेकर आने की कुछ करेंगे क्योंकि यहां पर बहुत सारे कंट्री के अंदर कुछ न कुछ चीज़े होती है अलग अलग और अभी ये प्रोड़क्ट जो है एकदम इनिशल बैच है इसका कैसा रहता है क्या रहता है देखा जाएगा उसके बाद जब इंडिया आएगा तब लेगे मैं तो लेने के लिए बटा हूँ अभी आया होता तो अभी जो है मैं ले चुका होता लेकिन आया नहीं तो आप क्या कर सकते रिष 66 ने यह वो थे अंडरी जूरू फर्स्टाइम आईफोन पर शिफ्ट होना चाहता हूँ 30,000 का बजट है न्यू आईफोन 13 अमेजान की सेल में प्राइस डॉप करके अंडर 30 आएगा तो बाय करूंगा अदवाई सेकेंड आइड आइफोन 14 ओल रहा है सेम प्राइस म लेना जो है बहुत दार रिस्की है आईफोन 14 जो है आपको 30,000 में वहाँ पर आफर हो रहा है आप जाएंगे लेकिन हो सकता आपके साथ फ्रॉड हो जाए और OLX पे आप आड देखके जाते हैं अगर आप फर्स्ट आम आइफोन बायर है तो आपको बहुत दार रिस्क है होने का आपके साथ क्योंकि आइफोन को चेक करना जो है वो आइफोन यूदर सबसे अच्छा जानता है तो अगर आपका कोई फ्रेंड है तो इसको साथ में लेकि जाओ अदरवाइस यह सेके ना के चक्कर में मत पढ़ो प्रजवल जोशी का क्वेशिन है कि मैं मैं 2024 में ल पढ़ सकता है अगर आप कोई और परपस के लिए बोलते हैं तो मैं कुछ और आपको साथ करता लेकिन आपने क्योंकि परपस में नहीं किया है मुझे रहता है बेसिक वक आपको करना है जिसके लिए फिंटास्टिक प्रोड़क्त हो अगला कुछ ने देबांग बुशन का होता है या चार्जिंग रेंज होती है वो 22-80 परसंट है सामसंग का फोन भी देखो उसमें 85 परसंट के लिमिट उन्होंने दीवी है वह आप सेट करक सकते हो आईफोन में 80 परसंट की लिमिट है ऐसे बैटरी के लिए सबसे बेस्ट यह होता है लेकिन अब आपल वाच को आप बार बार कहां 80 से 20 की बीच में रखेंगे क्यों आपल वाच जो आपने ली है उसकी बैटर लेफ कम है अगर अल्टरा हो दी तो मैं बोलता है चलो ठीक ठोड़ा ध्यान रख लो लेकिन इस सब मुश्किल है थोड़ा करेंगे अठरा गंटे से चलने वाली नहीं आपक गंटे चली जाएगी वह बैटरियल थोड़ी गिर भी जाती तो फरक नहीं है बसे इंजोई कर आप उसको कोश्चन बुचा रजद महाजन ने बोलते हैं उनिजन की चार्जर का आपने रिव्यू किया लेकिन आपने पहले सजिस किया था कि मैक सेफ चार्जर या मैगनेट पर रख देंगे फोन भी आपका चार्ज रहेगा ऑफिस के डेबल पे बैटे हो आपको बार बार उठना पड़ता है यहां वहां जाना पड़ता है तो वायलेस चारजर पर फोन रखते हो उठाके लेके जाते हो तो यहां पर चार्ज़र करने बाकि एक्सटेंसिवली आग होते है जो आपके review unit होते है उसको आप कम नाम में बेचते हैं क्या ऐसा है तो फ्यूचर में ले सकते है बट बहुत ही आपके लिए और मेरे लिए मुश्किल पेश आएगी इसके अंदर आप कैसे मुझसे कॉडिनेट करेंगे इमेल करेंगे आप में आपको प्रॉड़क भेज़ूंगा या पहले आप पैसा बेजेंगे तो यह सारी hassle में पड़ता नहीं उठाके जो है अपना एक वेंडर है उसको में दे रहता हूँ वो बेज कर मुझे पैसा दे रहता है अब इंट्रेस्टेट है बहुत अची बात है लेकिन यह थोड़ी प्रॉब्लम मुझे भी होती है और उसके अंदर multitasking दिये मुझे बहुत पस्द नहीं फोल्ड 5 भी मेरे पस था वनप्रस ओपन भी था दोनों निकाल दिया में रिव्यू करके क्योंकि वो फोन जो है लॉन्ग नम में रखने लाइग नहीं है बहुत ही जो है मुझे अन्रिलैवल लगते है और नाजुक है फोन अपने हाथ से कभी गिर जाता है और यह सारी चीजहों के जिवाज आप से सैने है तो यह जाते है थोड़े और रगेट थोड़े और रफन टफ ऽवोन जब होगे और थोड़ा कामरा पफॉर्मेरा पर्फॉर्मेंस बेटर होगा तब जाकि वो फोन लेने में मज़ा आएगा आईफोन बेच के अगर आप लेना चाहते हो तो ले सकते हो इन आईफोन रखते वे लेंगे और थोड़ा यूज करके देखेंगे तब ज्यादा उसमें समझधार देगी वन्ना ऐसा नहों जाए कि वह फोन आप ले बी ले और ये फोन के पैसे भी आप खराब कर ले अपने मतलब कम नामे बेच ले और नुकसान आपका ज्यादा हो जाएगा उसमें दिपांशु का बोलना है कि कौनसे ब्रैंड का केस आप अपने एरपॉट्स प्रो पे यूज करते हो तो एरपॉट्स प्रो के लिए जो केस में इस्तवाल करता हूँ वो यह है रिंके वाल को डॉट इन है इंडियन वेबसाइट का नाम और नभील 18 कूपन कोट चेक आउट पर अपलाई करना फॉर बेच डिसकाउंट जैश का कॉश्चन है कि 15-20 दिन में आपके सब्सक्राइबर्स कम हुए है नभील भाई तो बिल्कुल कम नहीं हुए हर महीने अभी फिलाल तो लॉयल अपने सब्सक्राइबर जिनकात मैं भी ऑनिस्ट और लॉयल हूँ वो लोग अपने को चैनल कर सब्सक्राइब करके रखेंगे और एंड तक जो है वो लोग साथ भी देंगे हमारा नकुल पिटालिया का क्वेशन है यहां पर के बोलते के गेमर आइफोन पे ही खेल अपने लिया है ब्रैंड से वहाँ पे मेंशन कर दो रेवी उनेट दिया है तब भी मेंशन कर दो वो ज्यादा समझदारी रहती है शुबा मुकर जी का क्वेशन है कि आप कंपेर करेंगे कि एस 23 को 22 से जैसे आप आइफोन को कंपेर करते हो और एस 23 अल्टरा को 24 अल्टरा आने वर्जन से नए वर्जन में वह आपको बता नहीं कुछ करूँगा वाकि S23 मिरे पास नहीं है 24 है अगर 23 आया मिरे पास कहीं से तो फिर मैं बनाऊंगा उसकी वीडियो का क्वेशन है कि Samsung हर साल कुछ नया लेके आता है कुछ तो इनोवेशन करता है iPhone Dynamic Island को लेके हाइप कर रहा है Type-C कोई feature होता है क्या फिर भी तू iPhone ही करता रहे तो यहां पर जो आपका question है बहुत अच्छा question है Samsung हर साल नए features लेके आता है तो Samsung ने इस बार क्या नए features लेके आया आप जो बोर रहे हो कि design में कुछ नहीं आलाता है तो यहां पर देखिए design दिख रहा है आपको जुड़वा भाई रही बात flat display की तो यह iPhone में पहले सी ही था हम तो पहले सी बोर देखिए flat display जो है यह curve display से better है लेकिन Samsung ने अभी दिया और जो wallpaper का style है कि जहां पर आपका phone lock रहेगा always on display में wallpaper दिखते रहता है यह भी iPhone से उठाके इन्होंने यहां पर डाला है इसको innovation बोलते किया तो इसमें और Apple में क्या फरक हो गया Apple की क्यों बुराई कर रहे आप यह में को समझ में अल्टा है अपल जो features इसमें दे रहा है वो पुराने 14 में भी दे रहा है 13 में भी दे रहा है कुछ features इनके लिए exclusive रख रहा है तो यह चीज़ Samsung में भी same हो और Apple में भी same हो और कोई भी नहीं सकता है कि हमें criticize करना क्या मना है कि इन फोन के companies को Samsung को criticize नहीं करते बस तारीफ ही करते जाओ इसकी AI features की आपके पास तो है भी नहीं यह phone आपने तो उसके AI features चेक आउट भी नहीं किया आपको पता भी नहीं क्या सही से काम कर रहा आपने वीडियो में देख लिया ल धम का यह बोलते है कि OnePlus 3T यूज कर रहा था OnePlus 11 तक मैंने उसको यूज किया और स्विच किया 14 Pro Max पे iPhone बेस्ट है Android जूते चपल वाली feeling देता है यह मेरे दिल की बात आपने बोल दी हलाके मैं अगर बोलूगा तो लोग नाराज हो जाते है यहां पर बेपस OnePlus 12 रखा हुआ है और आपने इसको नहीं लिया आपने पैसे बचा लिये अच्छा हो आपने 14 Pro Max दे लिया मुझे समझ में नहीं आता है कि OnePlus के जो यूजर्स है वो इतने गंदे कैमरा क्वालिटी खास करके वीडियो में उसके साथ कैसे इस फोन की तारीफ करते और कैसे इसके साथ इसके साथ के लिए डाला मैंने और यहां इतनी घटिया इसकी जो वीडियो कॉलिटी है यह मेरे समझ में नहीं आती तो आप लोग खोड़ा करो कंपनी से जो लोग OnePlus यूजर है कि भाई कुछ अच्छा इसमें जो है वीडियोग्रफी वोगरा दीजिए इतना पैसा दालने के बाद व और वह समझे पहले माक्सेयफ जहां पर वाइलेस चाज़िज घुटेफर भी मैंने जो पहले सादे सांधे साथ या 10 वाटड चया अस-पास थी सुर्फ का question है कि अगर मैं 2TB का स्टोरी ले लो, iCloud का सब अपलोड कर दू, उसके बाद पे करना बन कर दू, फिर कुछ 1-2 साल के बाद पे करके उसको डाउनलोड कर दू, तो वो सब मिलेगा क्या, बिल्कुल नहीं मिलेगा मेरे भाई, 30 दिन के अंदर Apple उसको डिलीट कर देगा, एक बार आ आइफोन 12 जो है, वो मुझे दे रहे है, सेम Apple ID के साथ, लेकि मुझे नया Apple ID बनाना है, दोनों डिवाइस के लिए, और उनकी Apple ID निकाल देना है, तो Apple ID चेंज करने का, क्या सिस्टम है, MacBook पे, without losing data, thanks in advance, देखिए, आप simply sign out कर सकते हैं, उनके Apple ID से, और अपने Apple ID से sign in कर सकते आप्लिकेशन आपको re-download करने पड़ेंगे, अपने Apple ID से, क्वेशन मुझे आजय ने, 15 Pro Max दुबाई के स्टोर से इनको लेना है, UAE के जो स्टोर है, वहाँ से, Apple स्टोर से, तो online जाके वो खरीच सकते हैं, उनका फ्रेंड वहाँ से पिक अप कर लेगा, कर सकते हैं, इंट आपको दोनों अलग-अलग phones यूज करने कर, रही बत, camera की, camera performance की, तो उसमें मेरी choice है, 15 Pro Max, S24 Ultra जो है, बहुत ही घडिया quality के वीडियो निकालता है, lens switching तो इतनी गंदी है, कि उसकी कोई limit नहीं, मैं आपे लगा देतो, lens switching देखो आप, जो वीडियो बना है, उसमें तो है, इसमें भी देख लो, आप इतनी गंदी lens switching करेगा, कि आपका पुरा मजा किरकिरा हो जाएगा इसमें, अजगर अली बोलते है, कि चपरी YouTuber S24 Ultra best है, अगर नहीं है, तो टेकी पार्ट चला का वीडियो देख लो, iPhone best है, लेकिन S24 Ultra से जाधा नहीं, मेरे भाई, उसका वीडिय नहीं है, experience नहीं है, आपने वो चीज ली नहीं, तो आप कैसे बोसे बेस्ट है के नहीं है, यहाप आप देख रहें, दोनों फोन अपने हाथ में, तो इसलिए मैं बता सकता हो कि कौन सा बेस्ट है, और जहाँ पे जो चीज बेटर थी, वो चीज मैंने बताया, जो चीज ब बुराई नहीं निकाली, Samsung की इस बार बहुत पैसा खिलाया है, अब यह लोगों के पैसे जाया कराएंगे, आने की वेस्ट करवाएंगे, तो बिलकुल हो सकता है, ऐसा, मैं तो नहीं बोल रहा है, आप बोल रहे है, तो मुझे पता नहीं किस ने पैसा खाया, किस ने नहीं सिंपल एक चीज़ कर सकते हो, सीरी को बोल सकते हो, कि turn on auto brightness, और इस तरीके से एक सेकेंड के अंदर या दो सेकेंड में आप auto brightness on off कर सकते, डीडी नायक का question है, कि Macbook में Microsoft Office कैसे install करें, तो पहले बात तो वो चीज़ करने के आपको ज़रूरत नहीं है, चाहे तो आप कर सकते, आप स्टोर में मौजूद है, पैसा दे के आपको करना पड़ेगा, पारेटेड लेना है, तो मेरे पास जवाब नहीं है, रही बात, Macbook के अंदर Microsoft Office इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है, यूकि सारे जो फाइल्स है, Microsoft Office के, वो Macbook के अंदर जो Office Suite है, उसमें open हो जाएगा PDF, Word, Excel, PowerPoint, सारी चीज़े, और आप उसको जो format में चाहे, उसमें export कर सकते हैं, सारी चीज़ें free of cost होगी, so complexity का question है, के S24 Ultra और S23 Ultra में से आपके इसाब से कौन सा बेस्ट है, कोई reason मत बोलो, सिफ जवाब दे दो, तो मेरे हिसाब से तो S24 Ultra बेस्ट है, कोई reason नहीं बोला, मैंन 14 Pro Max है, कोई sense बनता नहीं, कि 15 Pro Max ले, सेम कहानी यहाँ पे भी होती है, बहुत ही marginal difference होता है, AI के features है, इसके अंदर definitely, इसके साथ भी जो है, आने चाहिए ते वो features नहीं है, चलो कोई बात नहीं, लेगिन यह जो AI के features है, जिंदे के बार आपका 7 नहीं देने वाले, 2025 तकी है, बाद में आपको पैसे देने पड़ेंगे उसके लिए, पहाडी fans का यहाँ पे comment है, उसका answer देना शाहूंगा, मैं बोलते है, iPhone के लिए no multitasking, तो multitasking कर अब split screen को बोलते हो, तो हाँ वो चीज़ नहीं है, आइफोन के अंदर, customization नहीं है, तो यह बहुत गलत बात है, सारी है, वो बंदर की आप नहीं बना सकते है, मानता हूं मैं, वो चीज़े नहीं है, no side loading of apps, तो अभी आज चुकी है, EU ने प्रेशर डाला है, और शायद इंडिया में भी यह चीज़ हमको देखने मिलेगी, iPhone expensive है, तो expensive होती है, ऐसा तो कुछ नहीं है, दुनिया में बहुत सरी फ्री है, limited widgets है, even after upgrade to iPhone, तो limited widgets ही होने चीज़े, पूरा फोन विज़ेट से नहीं भरना होता है हमको, जितने widgets जिसने app के लिए ज़रूर ही है, वो सब है, iPhone के अंदर, बहुत simple है, तो simple होने में बुराई के अच्छा है, अच्छा है, अच्छा है, अच्छा है, अच्छा है, रिवाम नहीं किया, ज़रोद भी नहीं है, कौन से फोन में आप यूज करते हो, Samsung में कोई software यूज करते हो आप उसका, limited launcher, तो launcher की कोई जो इतनी iOS अपने आप में बहुत खुपसुरत है, बहुत अच्छा लगता है, बाकी जब side loading आएगी, तो सारी चीज़े आपको आप द ज़्यादा हीट होता है, लेकिंद प्रोसेसर भी उतना फास्ट है, ओवरीडिंग नहीं होती, पहले हो रही ती रिया भी solve कर दिया, एपल ने, और लिखते है बेड बैटरी, तो बेड में इसकी बैटरी जादा चलती है, अगर आप बैटरी बहुत गलत हो, मेरे भाई सब आप से बैटरी डाइब निकाल के देता है, आईफोन 15 प्रो मैक्स, विनाएक बलते है रात में Bluetooth वाइफाई आफ करना चीए, क्या 14 प्रो की बैटरी रात में 67% कम हो जाती, बिल्कुल आफ करना चीए, अपके हल्थ के लिए बहुत सही है, और घर का वाईफाई भी आफ कर लोगों कभी दिखाता हो, कभी नहीं दिखाता हो, मुझे बड़ा मज़ा आता है इनका कॉमेंट देखके, तो यह बोलते है कि सैमसंग जो है, बेटर काम करता है, बेटर ओफर देता है, और डीज देता है, आपल इसके बारे में कभी नहीं बोलोगे तुम, और आपल बस आपल को कोई प्रावलम नहीं है, लेकिन प्राड़क्ट जो है सही से काम करना चाहिए, अब आइफोन 15 प्रो मैक्स, कितना मस्त, लेंस स्विचिंग और यह सारी चीज एकदम प्रॉपर, जो भी चीज है, इसके अंदर सब सही चलती है, वहीं पे S24 अल्टरा लोग तो इस में नहीं आ रहा है, कुछ में आ रहा है, ऐसी कुछ से लेंस स्विचिंग होती है किस फोन के अंदर, महेंगार होए एक बार, सस्ता होए बार बार, तो यह था दोस्तो हमारा Sunday QN, जो दूसा चैनल में बताया, जिसमें यही QN के शॉट्स आपको देखने मिलेंगे, एक एक कॉमेंट आपको देखने मिलेगा, तो आपका जो कॉमेंट आया है, आपका नाम आया है, उसको भी आपके से शेयर करने तो एजी रहेगा, आपके लिए उसको सब्सक्राइब ज़रू करेना, उमी कदा दोस्तो, आपको आज का वीडियो पसने आपका पसने वीडियो का और में इस चानल को सब्सक्राइब जिए गुट बाए